नमस्कार मैं राजेश दलवानी आप देख रहे उल्लास लाइन बुलिटिन शहर की ताजा खबरे देखेने के लिए हमारे नीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें उल्लास टेशन रोड पर सीचेम कॉलेज से संतू बिल्डिंग वाले रास्ते पर बनी रेडिमेट कपड़े के दुकानदार व्यपारियों ने परीसर में एक सर्फरे व्यक्ति के आतंकों को लेकर आज अपनी दुकाने बंद कर सेंटरल पुली स्टेशन पर मोर्चा निकाला इस्थानिय दुकानदार वो दौरा मिली जानकारी के अनुसार कल एक व्यक्ति ने संतू बिल्डिंग के सामने स्टार रेडिमेट कपड़े के दुकान मालिक पवन गुरुबानी के उपर हमला किया था उसके गले, शाती और हाथ में बरफ काटने वाला सुआ गुसाया था जिसके बाद दुकानदार को अस्पताल में भरती किया गया था जहां दुकानदार की इस्तिती नाजुक बनी हुई है कल के ही दिन वहां से गुजर रहे एक इडली वाले पर भी इसी सर्फिरे ने बेर बोटल से भी हमला किया था इन हमलों के बाद दुकानदारों ने हमलावर को पकर कर पुलीस के हवाले किया फर आज दुपर वही हमलावर आदमी फिर हाथ में सुआ लेकर बाजार में आया फिर दूसरे दुकानदार के उपर हमला करने लगा जिसके चलते सारे दुकानदार वहां जमा होकर उस लड़के की जमकर पिटाई की और पुलीस के हवाले किया और अ मेरा राव्म राजी वैर में दुकान में बेटा था शोपिंग अपनाम की दुकान वाजी चीश्टार नाम की दुकान है अक्यला बंदा है दस दिन प्रेले उसने दुकान खोला है उसके घर पे भी कोई नहीं है तो ऐसे आग बंद करके आया हो सुदा कून कून ने दुकान के दम बाजी दुकान है उसका पूरा खुन-खुन दा उसका बंद था एक चाकु इ पूरा खुन खुन था हो जैसे ही आया उसको चक्कर आ गया उसको दुकान से होस्पीटल लेके गये और वह लड़का बाग गया पचा चला था दो दुकान बाजु में भी आया था उसका बुरा पुलीस को फोन किया बोला वही अभी आज फिरसे वह मार्केट में दिखा है तो पूरे मार्केट वालों ने उसको सब को पकड़ा है उसको फिरसे वह सुआ सुआ लेके आदा पहुन नाम है उसका उल्लास्ट लाइन बुलेटेन को सब्सक्राइब करें बैल आइकोन दबाए और देखिए लास्ट लाइन बुलेटेन की निउस सबसे पहले आपके मोबाइल पर